नमस्कार दोस्तों, स्वाति भक्ति एंड ब्लॉग में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। जय बागेश्वर धाम, हर हर महादेव, जय जय हनुमान, जय सिया राम। उम्मीद करूँगी आप सब बहुत अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। दोस्तों, आप सभी से निवेदन करना चाहूँगी कि हमारे वीडियो को पूरा देखा कीजिए। मैं आप सभी के लिए बेहद ही खास अचूक उपाय लेकर के आती हूँ। अगर आपके घर में किसी भी तरह की कोई समस्याएँ हैं धन को लेके या किसी भी तरह से, तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा। मैं उस पर आप सभी के लिए वीडियो ला करके ज़रूर दूँगी। पसंद आने पर वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पर अगर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके अपना प्यार ज़रूर दीजिएगा। दोस्तों, आप सभी को पता है कि धन के लिए सब लोग तरसते हैं। माँ लक्ष्मी हमारे घर आए, इस बात की सबको मन में कामना रहती है, लेकिन इतना पूजा पाठ करने के बाद भी माता रानी हमारे घर नहीं आती है। लक्ष्मी पूजा करने के बाद भी माता रानी हमारे घर नहीं आती है। अगर माता रानी हमारे घर आती है, जैसे कि हमारे घर में अचानक धन का लाभ हुआ हो, फिर भी वह धन ज़्यादा दिन तक टिक नहीं पाता है। इसके लिए कहीं ना कहीं आपके घर में ही कुछ vastu dosh है, जिसके कारण आपके घर में यह चीज़ उत्पन्न हो रही है। माता रानी का इतना पूजा पाठ करने के बाद भी अगर आपके घर में धन की वृद्धि नहीं हो रही है, इसका मतलब यही हुआ कि आपके घर में किसी न किसी तरह का दोष है या नकारात्मक ऊर्जाएं हैं, जिसके कारण आपके घर में पैसे तो आते हैं लेकिन ज़्यादा दिन तक टिक नहीं पाते हैं। दोस्तों, जैसा कि हम सभी को पता है कि लक्ष्मी महारानी जैसे अगर हमारे घर में पैसा आता है तो हम लोग यह भी कहते हैं कि लक्ष्मी जी हमारे घर आई है, लेकिन अगर उस लक्ष्मी जी का आप लोग सही तरीक़ा से उपयोग नहीं करते हैं तो आपके घर में इसकी वृद्धि कभी नहीं होगी। अगर आप पैसा का दुरुपयोग करते हैं तो इससे फिर वृद्धि नहीं होगी। दोस्तों, अगर आप भी शुक्रवार के दिन वैभव लक्ष्मी का व्रत रखती हैं तो इस दिन भी बेहद ही खास होता है कि आप नियम के अनुसार ही पूजा कीजिए। सुबह उठ के घर का साफ सफाई करने के बाद आपको घर के द्वार पे हर रोज़ एक बाल्टी पानी डालना ही चाहिए। इससे यह साबित होता है कि आपके घर में अगर जो भी व्यक्ति कमाने के लिए बाहर जाते हैं, इससे आपके घर में सकारात्मक ऊर्जाएं आएंगी और अगर आपके घर के जो भी सदस्य पुरुष बाहर कमाने जाते हैं वह धन लेकर के ही घर आएंगे। अगर आपके घर का चौखट ही गंदा रहेगा, क्योंकि आप सभी को पता है कि हमारे घर का मुख्य द्वार ही यह चीज़ का निर्णय लेता है कि हमारे घर में नकारात्मक ऊर्जाएँ आएंगी या सकारात्मक, और लक्ष्मी आएंगी या लक्ष्मी जी। तो इसलिए आप सभी को अपने घर के मुख्य द्वार को हमेशा साफ रखना चाहिए। अगर आपका पर्स लेकर के आप बाहर जाती हैं और वह खाली ही आता है, इसका मतलब आपके घर में ही किसी ना किसी तरह का बुरा साया है। माँ लक्ष्मी और विष्णु देवता का अगर आपने अपने घर में फ़ोटो लगा के रखा है तो इसका भी आपको विशेष ध्यान देना पड़ेगा। अगर आपके घर में धन की कमी है तो आपको इस बात का विशेष ध्यान देना है कि जहाँ पे भी आप तस्वीर रखे हैं, अगर आप मंदिर में ही रखी हैं या घर के कोने-कोने में अगर माँ लक्ष्मी का तस्वीर लगा के रखी है तो ध्यान रहे कभी भी माता रानी का तस्वीर गंदा नहीं होना चाहिए। जैसे कि बहुत दिन के बाद अगर हम लोग किसी चीज़ को साफ़ करते हैं तो धूल लग जाता है, उस तरीक़ा से आपको इस तस्वीर पे कभी नहीं लगना चाहिए। दोस्तों, आप सभी को पता है कि हम लोग पूजा पाठ में बहुत बार चना का प्रयोग करते हैं। चना एक ऐसा चीज़ है जो महा महापर्व में भी इसका उपयोग किया जाता है। आप सभी को मैं आज बताना वाली हूँ कि चना आप सभी के लिए कैसे फ़ायदेमंद होने वाला है धन कमाने के लिए। दोस्तों, आपके घर में जो भी पुरुष महिलाएं पैसा कमाने के लिए बाहर जाते हैं, उन्हें नित्य दिन अंकुरित चना खाना चाहिए। कहा जाता है कि जब भी महिलाएं जितिया पर्व करती है और उसमें चना चढ़ाती हैं, वह अंकुरित होने के बाद अपने पुत्र को या पुत्री को या खुद ग्रहण करती हैं। इससे यह साबित होता है कि अगर आप अंकुरित चना खाते हैं तो आपके भी घर में धन की वृद्धि होगी। उससे भी बेहद खास होने वाला है आप सभी के लिए इलायची। जी हाँ दोस्तों, इलायची एकमात्र ऐसा पदार्थ है जो कि बहुत ही ज़्यादा सुगंधित रहता है। कहा जाता है कि अगर आप शाम में धूप दीप आरती करती हैं, अगर उसके ऊपर दो इलायची डाल करके पूरे घर में धूप दिखाती हैं तो इससे भी आपके घर में सकारात्मक ऊर्जाएं आती हैं। सकारात्मक ऊर्जाएं यानी माँ लक्ष्मी का आगमन। इस उपाय के लिए आप सभी को इलायची लेना है। इलायची एकमात्र ऐसा चीज़ है जो अगर आपके घर में नकारात्मक ऊर्जाएं हैं वह भी दूर कर देंगी और साथ ही साथ माँ लक्ष्मी को अपने ओर आकर्षित भी करेंगे। इस चीज़ के लिए आप इलायची ले लीजिए।
ध्यान रहे कि इलायची थोड़ा लंबा होना चाहिए, क्योंकि छोटा इलायची लेने से आप सभी को दिक्कत होने वाली है, इसलिए आप थोड़ा सा लंबा इलायची ले लीजिएगा। अगर आप शुक्रवार को विशेष रूप से माँ वैभव लक्ष्मी को भोग लगाती हैं तो उसमें भी आप इलायची का प्रयोग ज़रूर कीजिएगा। अब आपको अपने सामर्थ्य अनुसार दो इलायची ले लेना है और उसके बाद एक मौली धागा ले लेना है। दोस्तों, आप सभी को पता है कि हम सब हर एक पूजा पाठ में मौली धागा का प्रयोग करते ही करते हैं। अगर आप घर में किसी भी तरह का पूजा पाठ कराती हैं तो उसमें भी मौली धागा लगता है कलश को बांधने में, और उसके बाद आप अपने कलाई पे उसे बांधती हैं। बड़े से बड़े पूजा में भी मौली धागा का प्रयोग किया जाता है। इसे कच्चा सूत भी कहा जाता है। अगर आपके पास मौली धागा नहीं है तो आप कच्चा सूत ले सकती हैं। जैसे कि आपने पहले पूजा पाठ में इसे प्रयोग कर लिया हो तो आप इसे भी ले सकती हैं। और उसके बाद आप इसका थोड़ा सा टुकड़ा तोड़ लीजिए, यानी कि आपके हाथ से लंबाई, जैसे कि आपका कलाई होता है उतना दूर तक आपको इसे तोड़ लेना है। तोड़ करके आपको दो से तीन बार इसे अच्छे तरीक़ा से छोटा कर लेना है। अब इसमें ही आपको तीन या दो इलायची बांध करके अपने पर्स में रख लेना है। माना जाता है कि अगर आप अपने पर्स में इस तरीके से इलायची में मौली धागा, ध्यान रहे कि लाल और पीला ही होना चाहिए, इसमें किसी भी तरह का कोई दाग धब्बा नहीं होना चाहिए। इस तरीक़ा से आप बांध करके अगर अपने पर्स में रख लेती हैं महिलाएं, पुरुष, कोई भी, और उसे हमेशा के लिए अपने पर्स में ही रखना है। अगर आपका पर्स कभी ख़राब हो गया, कभी टूट गया, तो आप उस इलायची या मौली धागा को उठा करके अपने दूसरे पर्स में डाल लीजिएगा। ध्यान रहे कि यह व्रत या विधि करने के पहले आप माँ लक्ष्मी के चरणों में इस चीज़ को बांधे हुए इलायची को रख करके उसके बाद अपने पर्स में रख लीजिएगा। माना जाता है कि अगर आप घर के बाहर जब भी जाती हैं धन और दौलत कमाने के लिए, तो इलायची एक ऐसा सुगंधित पदार्थ है जो कि माँ लक्ष्मी को अपने ओर आकर्षित करेगा और सकारात्मक ऊर्जाएं को भी अपने ओर आकर्षित करेगा। इस तरीक़ा से माता रानी आपके घर भी आएगी और अगर आपके घर में नकारात्मक ऊर्जाएं हैं या आपके धन में नकारात्मक ऊर्जाएं हैं, पर्स में नकारात्मक ऊर्जाएं हैं, तो वह दूर हो जाएगा और सकारात्मक ऊर्जाएं प्रवेश कर जाएंगी। इस तरीके से उपाय करने से आपके घर की हर समस्याएं दूर हो जाएंगी। बोलो लक्ष्मी मैया की जय। उम्मीद करूंगी दोस्तों बताया हुआ उपाय पसंद आया होगा। पसंद आने पर वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलती हूँ आप सभी के साथ हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।